Hello everyone, welcome back to my channel akshuaadi vlogs। तो मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल में। और गाइस आज है दिन थर्सडे और आज अभी हो रहा है इवनिंग का टाइम। इवनिंग के बजे हुए हैं, कितने बज रहे हैं? छः नहीं बज रहे, ज़्यादा बज रहे होंगे। टाइम कितना हो रहा है टाइम? एक मिनट, फ़ोन में चेक करती हूँ, फ़ोन में। ओके, तो इस टाइम पे बजे हुए हैं साढ़े सात, शाम के साढ़े सात बजे हुए हैं। और बच्चों को ना बहुत मतलब एक्साइटमेंट है, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है किसी चीज़ का।
सात।
और वो एक्साइटमेंट किस चीज़ का है कि आज ये लोग बनाने वाले हैं cake.
Cake.
तो हम आज कोई भी सरप्राइज़ नहीं रखने वाले हैं। सीधा सीधा फंडा यह है कि आज हम बनाने वाले हैं cake. सॉरी, हम नहीं बनाने वाले हैं, ये बनाने वाली है। तो आज की शेफ़ है Akshu. तो देखते हैं ये कैसा cake बनाने वाली है। और हम बनाने वाले हैं ओरियो के biscuit से cake. सॉरी, फिर हम नहीं, Akshu. <laughs> Akshu बनाने वाली है ओरियो के biscuit से cake. तो देखते हैं आज इसकी जो मेहनत है वो क्या रंग लाने वाली है या आ, cake जो है वो कैसा बनकर तैयार होने वाला है। तो चलिए मैं किचन में खड़ी रहूँगी इसके साथ में, क्योंकि इसको जो थोड़ी बहुत हेल्प की ज़रूरत होगी वो मैं करा दूँगी। बाकी का पूरा काम जो है वो आज यही करने वाली है। तो चलिए गाइस, वीडियो में पूरे बने रहिएगा और इस मोमेंट को एंजॉय कीजिएगा, क्योंकि आज ये फर्स्ट टाइम cooking करने वाली है किचन में, कुछ ऐसा बेक करने वाली है जो कि अभी तक नहीं किया है इसने। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह का cake बनाती है। मिलती हूँ आपसे किचन में। तो यहाँ पर ये लेकर आ चुकी है ओरियो के बिस्किट्स की पैकेट। तो ये काफ़ी सारी पैकेट जो है वो लेकर आई थी शॉप से, और यहाँ पर उन सारी पैकेट को अनपैकिंग कर रही है। सारे biscuit जो है इसने एक ट्रे में निकाल कर रख लिए हैं और साथ के साथ इन बिस-, इन बिस्किटों की जो क्रीम होती है उसको हमको निकाल कर अलग कर लेना है, ये इसका कहना है। अपनी तरीके से ये cake बना रही है, पता नहीं इसने कहाँ देखा है क्या। जिस दिन से इसने ये सब देखा है उस दिन से बस पागल ही हो गई थी कि मुझे cake बनाना है, मुझे cake बनाना है, तो मेरे लिए सामान लेकर आओ। तो मैंने इसको पैसे दिए थे कि जाओ अपने आप सामान ले आओ जो तुम्हें चाहिए और cake बना लो। तो यहाँ पर मैं सिर्फ हेल्प के लिए हूँ किचन में, और अगर इसको कोई मेरी हेल्प चाहिए होगी तो मैं इसकी हेल्प कर दूँगी। तो यहाँ पर मैं ढूंढ रही हूँ कुछ ऐसा बर्तन जिसके अंदर हम cake का जो बैटर है उसको डालकर कढ़ाई में रखेंगे। तो अभी तो मुझे ऐसा कुछ मिला नहीं है, और इसके लिए ना एक कंटेनर जो होता है वो मिल जाता है मार्केट में इजीली cake वे-, अ, cake वगैरह बनाने के लिए, या फिर आप चाहें तो ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। बट मैं कभी ऐसे काम करती नहीं हूँ अपनी किचन में, तो इस वजह से, अ, मुझे इस चीज़ की अभी फ़िलहाल तो ज़रूरत नहीं पड़ी है। और इडली स्टैंड ऑलमोस्ट मेरे पास अवेलेबल है, तो उसमें मैं इडली वगैरह बना लेती हूँ, ढोकला भी उसी में मेरा बनकर तैयार हो जाता है। तो इसने मुझको बोला था कि ढोकले वाले स्ट-, अ, स्टैंड में बना लेते हैं cake, पर मुझे नहीं लग रहा था उसमें कंफर्टेबल बनाना, तो मैंने इस वजह से उसमें नहीं, अ, बनवाया इससे cake, मैंने मना कर दिया था।
और देखते हैं आगे कि हम क्या यूज़ करने वाले हैं बैटर के लिए। तो यहाँ पर biscuit जो है उसको मैं हाथों से क्रश कर रही हूँ, तो थोड़ा-थोड़ा ही करूँगी, बाकी इसको हमें मिक्सर में ग्राइंड करना है। तो बहुत ही अच्छे से ये आ, हाँ अच्छे से बिल्कुल पिस जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने हाथों से मोटा-मोटा इनको क्रश कर दिया था और उसके बाद में Akshu ने इसको ट्रांसफ़र कर दिया है मिक्सर जार में। तो यहाँ पर वो दूध का इस्तेमाल करेगी इसके लिए और दूध को थोड़ा-थोड़ा क्वांटिटी में ही डालना है, क्योंकि अगर हम एक साथ सारा दूध डाल देते हैं तो इससे क्या होता है कि आपका बैटर जो है वो बहुत ज़्यादा पतला हो सकता है और आपका cake जो है वो ठीक से बनकर नहीं आएगा। तो यहाँ पर थोड़े-थोड़े दूध के साथ में हम इन बिस्किटों को ग्राइंडर में डालकर पीस लेते हैं। और ये थोड़ा सा डर गई थी, इस वजह से इसने मिक्सर के ऊपर से अपना हाथ एकदम से हटा लिया, क्योंकि कभी भी ऐसा कोई काम इसने किया नहीं है। तो जो वाइब्रेशन होता है मिक्सर में उसकी वजह से इसको एकदम डर लगा और इसने अपना हाथ हटा लिया। तो चलिए कोई बात नहीं है, बच्ची है, फर्स्ट टाइम कुछ ऐसा बेक कर रही है किचन में, तो थोड़ा सा तो मुझे भी लग रहा था कि पता नहीं क्या होगा, मतलब कैसे होगा। तो चलिए मैं इस वजह से इसके पास ही खड़ी रही थी। और आप देख सकते हो बैटर जो है कुछ इस तरीके का बनकर आया है, लेकिन इसमें थोड़ा-थोड़ा सा हमें दूध मिलाते जाना है और जिस तरीके का हमें बैटर चाहिए वो अच्छे से रेडी हो जाएगा अगर हम थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में दूध ले लेते हैं। और इसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि आप गर्म दूध लें या कैसा भी, आप इसके लिए नॉर्मल टेम्परेचर का दूध भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने नॉर्मल टेम्परेचर वाला दूध ही यूज़ किया है और हम अलग से कोई भी दूध वगैरह नहीं लेकर आए हैं शॉप से। जो घर में दूध आता है बस वही दूध हमने यहाँ पर यूज़ कर लिया है। तो आप देख सकते हो कि जो बैटर है वो कुछ इस तरीके से बनकर आया है और देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ऐसा लग रहा है देखने में जैसे ढेर सारी चॉकलेट्स को एक साथ ही पीस दिया हो। और मेरे पीछे आप देख सकते हो कढ़ाई रखी हुई है गैस पे, जिसको मैंने पहले से ही प्रीहीट करने के लिए रख दिया है, क्योंकि जब हम cake चढ़ाएंगे तो अच्छे से हमारी जो कढ़ाई है वो गर्म होनी चाहिए। तो आप देख सकते हो बैटर जो है वो हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है और इसके बाद हमको डाल देना है इसमें इनो। तो इनो आप ना बैटर की क्वांटिटी के हिसाब से ही रखिएगा, आप चाहें तो एक शैशे भी डाल सकते हैं, बट यहाँ पर मैंने एक शैशे नहीं डलवाया था, मैंने आधा शैशे ही बस यूज़ करवाया था क्योंकि हमारे biscuit ज़्यादा नहीं थे। और हमें कोई भी ऐसा कोई स्टील का मतलब बोल वगैरह कुछ नहीं मिला है जो गहरा हो और चौड़ाई हो। तो हमने यहाँ पर ना ये एक छोटी सी एक कढ़ाई थी उसको यूज़ कर लिया है और उसके अंदर हमने थोड़ा सा ना चिकनाई के लिए घी लगा लिया है। आप चाहें तो पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं, नीचे टिश्यू पेपर वगैरह आप इसके नीचे डाल सकते हैं, बट मैंने ऐसा कुछ भी यूज़ नहीं किया था, बस यहाँ पर थोड़ा सा चिकनाई लगा ली थी। और यहाँ पर ये स्टैंड जो है इसका इस्तेमाल हम करने वाले हैं। तो जो हमारी कढ़ाई प्री हीट हो रही थी वो काफ़ी अच्छे से हीट हो चुकी है।
और मैं इसके अंदर रख दूँगी इस स्टैंड को जिसके ऊपर हम रखने वाले हैं अपना cake बेक होने के लिए। और मैं हाथ से चेक कर रही हूँ यहाँ पे कि कढ़ाई जो है हमारी किस टेम्परेचर तक पहुँच चुकी है, क्योंकि इसको कम से कम पाँच सात मिनट हो चुके हैं। हल्की गैस पर ये प्री हीट हो रही थी। तो यहाँ पर मैंने नमक का इस्तेमाल नहीं किया है, ओनली कढ़ाई है, बस खाली कढ़ाई में मैंने स्टैंड रख दिया है और उसके ऊपर रख दिया है ये cake बेक होने के लिए। अब इसके बाद हमको एक बर्तन से अच्छे से इसको कवर कर देना है और अंदर ही अंदर कम से कम इसको पच्चीस तीस मिनट के लिए छोड़ देना है। इसके बाद हमारा जो cake है वो अंदर और बाहर दोनों साइड से अच्छे से बेक हो जाएगा। Akshu ने यहाँ पर जो क्रीम निकाली थी biscuit से, उसको उसने ना मेल्ट कर लिया है गरम तवे पर रखकर हल्का सा, तो वो अच्छे से मेल्ट हो गई है। और उसके बाद में जो चॉकलेट वो लेकर आई थी, तो चॉकलेट को बोल रही थी कि मुझे डेकोरेशन करनी है अपने cake की, तो वो वही चॉकलेट को जो है पीसेस में तोड़कर और इकट्ठा कर रही है क्योंकि उसको cake के ऊपर ही लगाना है। तो गाइस आप देख सकते हो हमारा जो cake है वो भी बनकर रेडी हो चुका है और ऊपर से कितना अच्छा लग रहा है देखने में, तो मतलब बिल्कुल ही पक चुका है ये अच्छे से। और मैंने इसके अंदर फोक वोक वगैरह डालकर भी सब दिखवा लिया है, तो ये मतलब अंदर से कच्चा नहीं है। और ये बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी उसको टेस्ट करने के बाद कि cake मेरा जो है वो अच्छा लग रहा है खाने में। तो बच्चे की मेहनत वसूल हो जाए बस, इससे ज़्यादा और क्या चाहिए। और आप देख सकते हैं इसके किनारे मैंने जो चिकनाई लगाई थी ना, तो किनारे भी इसके अच्छे से निकल कर आ रहे हैं, मतलब हमारा cake जो है वो अच्छे से पक चुका है। और मुझे ना बिल्कुल भी मतलब मेहनत नहीं करनी पड़ी थी, मैंने जैसे ही कढ़ाई को उल्टा किया था वैसे ही ये ऑटोमेटिक अपने आप ही निकल गया था, मुझे कोई भी एक्स्ट्रा एफर्ट इसमें लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने अपनी जो कढ़ाई है उसको उल्टा कर दिया है एक बर्तन के अंदर और ईज़िली मेरा ये cake बिना चिपके, और आप देख सकते हो किस तरीके से निकल कर बाहर आ चुका है। तो यहाँ पर cake हमारा जो है वो बनकर हो चुका है रेडी। चलिए इसको पलट लेते हैं दूसरे बर्तन में।
पतला सा cake बना।
और अब हम सभी इस cake को देखकर बहुत ज़्यादा हंस रहे थे क्योंकि ये cake जो था जिस हिसाब से Akshu ने मेहनत की थी उस हिसाब से ये cake नहीं बन पाया था, क्योंकि इस cake को हमने जो मिस्टेक की थी वो मिस्टेक हमें इसके बनने के बाद रियलाइज़ हुई कि हमने इसको ज़्यादा बड़े बर्तन में रख दिया था, जिसकी वजह से ये फैल गया था और मतलब ऊपर की साइड में फूल नहीं पाया था। तो अगर हम इसको छोटे बर्तन में रखते ना तो शायद ये cake बहुत ज़्यादा मतलब फूल कर ऊपर निकल सकता था और बहुत ज़्यादा देखने में अच्छा लगता। हालांकि मन के मुताबिक रिज़ल्ट न मिलने पर Akshu थोड़ा सा उदास हो गई थी क्योंकि उसने इतनी मेहनत की थी इसके, इस cake पर।
लेकिन खाने में इसका जो टेस्ट था गाइस बहुत ज़्यादा औसम था, बहुत ही ज़्यादा औसम था। और मैं ये अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रही हूँ, इसका टेस्ट सच्ची में बहुत ज़्यादा गजब वाला था। तो मुझे तो इतना ज़्यादा अच्छा लगा था कि मैंने दो पीस तो रात में खाए थे और एक पीस बचाकर मैंने सुबह के लिए रख दिया था, जिसको मैंने सुबह खाया था। तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा था जब मेरी बेटी ने बनाया, तो इसका टेस्ट कसम से बहुत ही ज़्यादा गजब था। और मैं नेक्स्ट टाइम भी इसको ट्राई करूँगी, लेकिन अब की बार जो मैंने मिस्टेक की है बर्तन वाली, वो मैं अगली बार जो है वो बिल्कुल भी नहीं करने वाली हूँ। तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना था, बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, लेकिन जो गलती मैंने की वो आप मत कीजिएगा, तो आपका cake जो है वो बहुत ज़्यादा स्पंजी बनेगा। तो यहाँ पर सभी लोग लग चुके हैं लाइन में cake खाने के लिए और पीस आप देख सकते हो बिना चिपके कढ़ाई से अलग-अलग, सॉरी थाली से बिल्कुल अलग-अलग निकल कर आ रहे हैं। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हो कि cake जो है वो कितना अच्छा बना होगा। तो चलिए गाइस, वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो like comment share and subscribe ज़रूर कीजिएगा और मेरी बेटी की मेहनत को अप्रिशिएट कीजिएगा। मेरे ब्लॉग्स को प्लीज़ बहुत सारा प्यार दीजिएगा। मैं नए नए यूनिक वीडियोस लाती रहती हूँ। तो मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।